सावजिक नियाय तथा अधिकारिता मंत्री मास्टर भवलाल मेगवाल के स्वास्त में काफी सुधार है ब्रीन हेम्रेज और पैरिलिसिस होने के बाद में मेगवाल राज से ही SMS अस्पताल के ICU वोर्ड में वेंटिलेटर पर है आपको बता दे कि मेगवाल के अस्पस्त होने की खबर मिलते ही सियम अशोग घैलोत राजपाल कलराज मिश्र ने उनके स्वास्त की जानकारी ली वही उपुखे मंत्री सचन पाइलेट, मंत्री विश्वेंद्र सिंग, प्रताप सिंग खाचर्यवास और साथी मेच शिकित्सा मंत्री डॉक्टर रगुष शर्मा ने भी SMS अस्पताल पहुँच कर उनके स्वास्त की जानकारी ली उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठोर, मंत्री हरी शौधरी ने अस्पताल पहुँच कर मेगवाल से स्वास्त समंद्ध जानकारी ली वहीं AICC कोशा धक्ष हैमत पतेल, प्रोदेश कॉंग्रेस प्रभारी पांडे ने भी मेगवाल की पुत्री बनारसी मेगवाल से फोन पर बात करके उनके स्वास्त की जानकारी ली प्रोदेश के सभी नेताओं ने उनके स्वास्त लाप की कामना की है अस्पिताल प्रिशासन की और से मिली जानकारी के अनुसार फिलहाल उनके स्वास्त में काफी सुधार है और इसी खबर परतिक अप्डेट के लिए एवन समरता दिनेश कसाना मेरे साथ में फूल लाइन पर जूचिक है दिनेश कल जैसे ही शाम में एक खबर आई उनके अस्वस्त होने की मास्टर भवलाल मेगवाल जी के तो एक बार गी जो लोग है उनके दिल में हापर दर्च सा हुआ लेकिन अब ये स्वास्त सुधार की जो खबर है उससे राहत की बात लोगों के लिए है क्या पूरी अपडेट है आपके पस बिल्कुल देखिए जहती फिलाल के अगर अपडेट की बात करें तो पूरी उनकी हालात इस्थिर बनी हुई है जो मेडिकल बूर्ट गटित किया गया था उनके लाज के लिए फिलाल उनकी हालात पूरी तरह से इस्थिर बताई जा रही है लेकि मुक्यमंतिर शूर्ण गहलोत ने विए उनके सब्सक्री जानकारी लिए जो उनकी मास्टर बहुरलाल की बेटी हैं, उनसे बनार्सी बेगवाल, उनसे फोन पर बात किया, मुक्रमंतर जसु कहलूस ने भी और सिचिन सचिन पाइलेट ने भी, केंदर इस्थर के जुनेता हैं, प्रभारी राजस्तान के अविनास फांडे हैं, कुमारी सहल्जा, जो स्ट्रेणिंग जॉमेटिक ठेर में रही थी, उनकी उन्हों नो पर राजपाल कलराज बिस्त ने भी फोन पर उनके स्वास की जानकरी लिए, कई मencies और ने विनायकों ने भी अस्पिताल पहुंच कर उनके स्वास के जान गरी जी तमाम जान कारे के लिए बहुत शुक्रिया देनेश